दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको मैं ये एक वीडियो दिखा रहा हूँ, छत का वीडियो है। तो रूफ के ऊपर जो है ब्रिक लगा हुआ है, ब्रिक बैट कोबाई से बोलते हैं, जो छत के ऊपर लिंटर के बाद ब्रिक लगा दिया जाता है उसको ब्रिक बैट कोबा बोलते हैं। अगर वो आपके घर में लगा हुआ है, आपके छत पर लगा हुआ है, उससे पानी टपकता है तो उसका मैं सही करने का तरीका बताने जा रहा हूँ। चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लास्ट तक देखें। आज मैं हर एक चीज़ आपको बारीकी से यहाँ पे बताऊँगा। तो सबसे पहले क्या होता है कि वाटरप्रूफिंग कई तरीके के होती हैं। india में तीन से चार तरीके की वाटरप्रूफिंग की जाती है, जो सबसे ज़्यादा फेमस है। सेवन कोटिंग जो होती है सबसे ज़्यादा घरों में इस्तेमाल की की जाती है। सेवन कोटिंग जो है एक तरफ से लिक्विड मेम्ब्रेन का होता है, इसमें ग्लास फाइबर, लिक्विड रबर और पॉलीमर का इस्तेमाल करके टोटल जो है सेवन लेयर बनाई जाती है, जिसमें से तीन लेयर से चार लेयर जो होता है सीमेंटेटियस ट्रीटमेंट का होता है और उसके बाद जो तीन लेयर होता है इलास्टोमेरिक होता है। ग्लास फाइबर को सीमेंटेटियस और इलास्टोमेरिक के बीच में सैंडविच किया जाता है, जिससे ये एक फार्मूला सेवन कोटिंग का बनता है बनता है और इसकी जो सेल्फ लाइफ होती है करीब 25-30 साल के ऊपर तक की होती है। कंपनी आपको इसमें गारंटी जो है सेवन ईयर्स की देती है। अगर आप सेवन कोटिंग का काम अपने घर में करा रहे हैं तो। तो आपके छत पे ब्रिक बैट कोबा लगा हुआ है, उसे पानी टपकता है, सीलन है, आपका पूरा लिंटर को ख़राब कर देता है। ये पानी आपका जो है जब नीचे जाता है तो फॉल सीलिंग वगैरह, दीवार का प्लास्टर, पेंट, पीओपी ये सब झड़ने लगता है और वो ख़राब हो जाता है। तो उसको ठीक करने के लिए सेवन कोटिंग का ही काम किया जाता है। कई बार क्या होता है कि लोग जो है दो से तीन कोट करा देते हैं। india की जो है मैक्सिमम कंपनियां तीन से चार कोट पर काम करती है और आप भी करा लेते हैं जी, लेकिन जो उसका जो सेल्फ लाइफ होता है बहुत कम होता है और वो ख़राब हो जाता है। वाटरप्रूफिंग एक ऐसा ट्रीटमेंट है, ये एक ऐसा वर्क है जिसको कर किया भी जाता है और टेस्टिंग भी की जाती है। कई बार टेस्टिंग में ये चीज़ फेल हो जाती है, तो अगर आप तीन से चार कोट कराएंगे तो टेस्टिंग में ये फेल हो जाएगा और फिर से आपको कराना पड़ेगा। जस्ट घर के बगल में एक और ब्रिक बैट कोबा की छत है, उस पर भी टंकियाँ वगैरह रखी गई हैं। कई बार छत पर टंकी वगैरह रखा जाता है फाउंडेशन के ऊपर और वहाँ बराबर पानी का ओवरफ्लो होता रहता है और पूरे छत को ख़राब कर देता है। यहाँ पे जो ट्रीटमेंट दिखा रहा हूँ इस पर सेवन कोटिंग का काम शुरू हो गया है। टोटल इस पे जो है चार से पाँच कोटिंग हो गई है। लिक्विड रबड़ का इस्तेमाल करके फाइनल कोटिंग यहाँ पे चल रही है। तो टोटल सेवन कोटिंग में ग्लास फाइबर का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक वैसा ही जो आपको मैं छत पे दिखाया था उसके ऊपर ये ट्रीटमेंट होगा। अगर आप ऐसा आप ट्रीटमेंट करा देते हैं अपने छत के ऊपर तो आपको जो है पानी के टपकना, सीलन वगैरह, लिंटर का जो सरिया ख़राब होने लगती है, सब बंद हो जाएगा। तो ये काम जो है अपने घर में ज़रूर कराएं। डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर दे दूंगा, कंपनी का नंबर दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उस पर कॉल करके आप अधिक जानकारी ले सकते हैं और चाहे तो अपने घर की वाटरप्रूफिंग भी करा सकते हैं। ग्लास फाइबर जो लगता है उसका ये रोल होता है कि वो केमिकल की पकड़ को मजबूत कर देता है और जो क्रैक आता है छत पर, जो माइनर क्रैक होते हैं छत के अंदर जो दिखते नहीं है, जिससे पानी जाता है, उसको भी बढ़ने नहीं देता है। और केमिकल के साथ में सैंडविच होता है तो इसमें यह होता है कि ग्लास फाइबर एक तरफ से इलास्टोमेरिक और सीमेंटेटियस को पकड़ के रखता है। बराबर आप कई बार अपने छत पर काम किए होंगे कि सीमेंट का घोल दे देते होंगे, सीमेंट का चट्टी जिसे बोलते हैं, तो उसको आप करेंगे तो जब ये सूखेगा तो एक दो महीने में या तुरंत ये पपड़ी बन के उखड़ने लगता है। ग्लास फाइबर का काम ये होता है कि जो चीज़ पपड़ी, जो सीमेंट पपड़ी बन के उखड़ता है उसको उखड़ने नहीं देता है और इसको पकड़ करके मजबूत पकड़ बना के रखता है। पॉलीमर जो होता है एक तरफ से ये जो है पॉलीमर इसमें जो लगा हुआ है टोटल एक तरफ से इलास्टोमेरिक होता है और सीमेंट के साथ में जैसे इसको खोला जाता है तो एक तरफ से पॉलीमर जो है सूखने के बाद सीमेंट को ऐसे बाइंडिंग कर लेता है जैसे वो पपड़ी बन के ना उखड़े, और जो छोटे छोटे छिद्र होते हैं जो कैपिलरी से पूरे पानी लिंटर में फैल जाता है उसको फैलने नहीं देता है। इलास्टोमेरिक का काम ठीक ऐसे ही होता है। कई बार आपके बिल्डिंग में वाइब्रेशन होती है, छोटा बड़ा वाइब्रेशन, जिसके कारण आपके छत के ऊपर क्रैक आ जाता है और पानी टपकने लगता है, तो वो भी इससे सही हो जाता है। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।